Hi friends, myself Dr.Shashi Boricha आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक कंडीशन एक्सप्लेन करूँगी जिसका नाम है balanitis. मैं आपको बताऊँगी कि ये क्या होता है, इसमें क्या-क्या सिम्टम आते हैं, इसके कॉज क्या है और साथ ही साथ कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आखिर balanitis क्या होता है। balanitis एक कंडीशन है जिसमें मेल्स को पीनिस एरिया में, ग्लैंस एरिया में इन्फ्लामेशन होने लग जाता है, इन्फेक्शन हो सकता है। ये एक बहुत ही कॉमन कंडीशन है और इसके होने के कई सारे रीज़न हो सकते हैं, जैसे कि एलर्जी के वजह से हो सकता है या फिर कई बार कुछ इन्फेक्शन के वजह से भी पर्सन को balanitis हो सकता है। ज़्यादातर balanitis उन मेल्स में होता है जिनका सरकमसीशन नहीं हुआ हो। अब मैं आपको इसका सिम्टम बता देती हूँ कि अगर किसी मेल को balanitis हुआ है तो उसमें आपको क्या-क्या symptoms दिखाई देंगे। तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट सिम्टम यही है कि मेल्स को जो पेनिस का हेड एरिया है, जो ग्लैंस पोर्शन है, वहाँ पे उन्हें स्वेलिंग होती है, रेडनेस हो सकती है। इसके अलावा सिम्टम डिपेंड करता है कि पर्सन को क्या बीमारी हुई है या फिर उसका कॉज क्या है। जैसे कि पर्सन को सोरनेस फील हो सकता है, पेन हो सकता है, इरिटेशन हो सकती है ग्लैंस के आसपास। इसके अलावा पर्सन की जो फोर स्किन है वो टाइट हो सकती है, शाइनी हो सकती है। पर्सन को फिमोसिस की कंप्लेन हो सकती है। इसके अलावा पर्सन को सीवियर इचिंग की कंप्लेन भी हो सकती है। कुछ केसेस में पर्सन को पिनाइल डिस्चार्ज हो सकता है, उन्हें पीनिस एरिया से अजीब सा ऑफेंसिव डिस्चार्ज हो सकता है जो येलोइश या फिर ग्रीनिश कलर का भी हो सकता है। इसके अलावा ऐसे पर्सन को यूरिनरी कंप्लेन हो सकती है, जैसे कि उन्हें टॉयलेट के टाइम में जलन होना, बर्निंग सेंसेशन फील हो सकता है, उनको पेन हो सकता है। इसके अलावा पर्सन को पीनिस एरिया में फाउल स्मेल भी आ सकता है। अब मैं आपको इसका कॉज बता देती हूँ कि आखिर क्या रीज़न है किसी पर्सन को balanitis होने का। तो balanitis होने के कई सारे कॉज हो सकते हैं, लेकिन सबसे कॉमन कॉज होता है फंगल इन्फेक्शन। अगर किसी पर्सन को यीस्ट इन्फेक्शन हुआ है तो उनको ये कंडीशन हो सकती है। इसके अलावा कई बार बैक्टीरियल इन्फेक्शन के वजह से भी पर्सन को balanitis हो सकता है। कई बार पर्सन को कुछ एलर्जिक रिएक्शन होने लग जाती है, जैसे कि उन्हें प्रोटेक्शन से एलर्जी हो सकती है, उसके वजह से पर्सन को स्किन में इरिटेशन होना, रेडनेस या स्वेलिंग हो सकती है। इसके अलावा कई सारी मेडिसिन से भी पर्सन को एलर्जी हो सकती है, जैसे कि कुछ एंटीबायोटिक्स हो गई या फिर कोई पेन किलर्स है, तो उसके वजह से भी पर्सन को balanitis हो सकता है। इसके अलावा कई सारी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, जैसे कि अगर किसी पर्सन को गोनोरिया हो चुका है या फिर अगर किसी पर्सन को ट्राइकोमोनियासिस की कंप्लेन है तो इस टाइप के सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन की वजह से भी मेल्स को balanitis हो सकता है। कई बार पर्सन को स्केबीज़ की बीमारी की वजह से भी जेनाइटल एरिया में सीवियर इचिंग और पेन हो सकता है। कई बार कुछ बीमारी की वजह से भी पर्सन को balanitis होता है, जैसे कि अगर किसी पर्सन को डायबिटीज़ है और उस पर्सन का डायबिटीज़ कंट्रोल में नहीं रहता तब भी पर्सन को इस टाइप की बीमारी हो सकती है। इसके अलावा अगर किसी पर्सन को फोर स्किन में या फिर पेनिस के टिप एरिया में कोई इंजरी, कोई चोट लगी थी तब भी पर्सन को balanitis हो सकता है।
अब मैं आपको कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन बता देती हूँ जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो मेडिसिन जैसे कि आप रस्टॉक्स थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं, आप टेलूरियम थर्टी मेडिसिन या फिर आप मेजेरियम थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। ये सारी की सारी मेडिसिन आपको फोर फोर ड्रॉप दिन में दो बार डायरेक्ट अपने टंग के ऊपर यूज़ करना होगा। सो फ्रेंड्स, ये था balanitis. मैंने आपको बताया कि ये क्या होता है, इसमें क्या क्या सिम्टम आते हैं, इसके कॉज क्या है और साथ ही साथ कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप किसी भी कंडीशन के लिए मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूँगी। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.